ठीक, तो हम लोग शुरुआत करते हैं बंगाल का आगे, जहाँ तक हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा था उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, तो हम लोगों ने अभी तक क्या देखा था कि बंगाल पर फिरोज शाह तुगलक ने अटैक किया था, फिरोज तुगलक ने, और फेल हो गया था। ठीक, फिरोज शाह तुगलक बंगाल पे अटैक करता है बट फेल हो जाता है। इसके बाद की कहानी बहुत ज़्यादा Clear नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे राजा हैं जिनके बारे में चीज़ें हमें पता हैं, उनको हम लोग पढ़ते जाएंगे और उनके बारे में लिखते जाएंगे। तो मैं ये कह रहा था कि अब फिरोज शाह तुगलक का किसके साथ होता है कॉन्फ्लिक्ट? सिकंदर। कौन है बंगाल के साइड में? कौन है? सिकंदर है। ये तो बस मैं आपको पीछे का रिकॉल करवा रहा हूं कि फिरोज शाह तुगलक फेल होता है बंगाल पर अटैक करके, और इसके साथ सामने कौन रहता है? फिरोज शाह वर्सेज सिकंदर, ये रहता है, और फिरोज शाह फिरोज तुगलक फेल हो जाता है। तो यहाँ तक की कहानी तो हम लोगों ने Clear कर ली है। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो आगे जो सुल्तान बंगाल का मिलेगा उस सुल्तान का नाम है गियासुद्दीन आजम। क्या नाम है? गियासुद्दीन आजम। सिकंदर के बारे में इससे ज़्यादा हमें नहीं पता, हमें नहीं पता यानी कि ना ही बुक्स में कहीं ज़्यादा कुछ मिलता है, इस वजह से उसके बारे में ना ही कोई कुछ ज़्यादा पूछता है। तो जिसके बारे में साइंस History में Clear जानकारी नहीं है वो समझिए हमारे कोर्स का हिस्सा होगा भी नहीं, क्योंकि UPSC उन्हीं के बारे में कंफर्म पूछता है जिसके बारे में हमें हर एक जानकारी कंफर्म और सटीक मिले। ठीक है, तो गयासुद्दीन आजम के बारे में कुछ जानकारियां हमारे पास सटीक हैं। तो इसका टाइम पीरियड है thirty ninety two fourteen eleven CE. ये किसका टाइम पीरियड है? गियासुद्दीन आजम का, बंगाल का रूलर है। इसको इंपॉर्टेंट है, इसके लिए इंपॉर्टेंट है तो लिखिएगा ऐसे, Important ruler of important ruler of Ilyas Shah dynasty, important ruler of Ilyas Shah dynasty. क्यों? अभी देखिए जो डायनेस्टी चल रही है स्टार्टिंग किससे हुई है? जो फर्स्ट रूलर है उसका नाम क्या था? हाजी शमसुद्दीन इलियास खां। जो फर्स्ट रूलर है बंगाल का, फर्स्ट रूलर, उसका नाम क्या था? हाजी शमसुद्दीन इलियास खां। यानी कि कौन सी डायनेस्टी हो गई? इलियास डायनेस्टी है। उसी इलियास डायनेस्टी में उसका बेटा सिकंदर होता है। सिकंदर के बाद क्या है हमें नहीं पता, लेकिन हाँ 1390 में एक और इंपॉर्टेंट रूलर है जिसका नाम है गयासुद्दीन आजम। ये भी इसी इलियास शाह डायनेस्टी का ही रूलर है, यानी इसके भी उन्हीं उसी डायनेस्टी का ब्लड है। और किस लिए जाना जाता है? तो known for, known for his love for justice, known for his love for justice. ये जस्टिस देने के मामले में या जस्टिस के लिए बहुत ही ज़्यादा और एक तरह से वो था कि किसी के साथ अन्याय ना हो। इसका कहने का मतलब है किसी के साथ अन्याय ना हो, ठीक है। बहुत सी इसके साथ एक घटनाएँ वगैरह भी कहानियाँ हैं, लेकिन वो सब काम की नहीं है, ठीक है ना। खैर इसके बारे में इंपॉर्टेंट जो है वो लिखते हैं, तो लिखिएगा, लिखिए Azam was, Azam was a learned man, Azam was a learned man and had, and had close relations with the, with the famous, with the famous learned men of his times, of his times, including, including the famous Persian poet, including the famous Persian poet Hafiz of Shiraz, Hafiz of Shiraz. हाँ, मैं क्या कह रहा था कि आजम कौन? गयासुद्दीन आजम, ये बहुत ही क्या था, एक पढ़ा लिखा व्यक्ति था। तो इसके रिलेशंस भी क्या थे, पढ़े लिखे लोगों के साथ। तो उस वक्त के एक फेमस पर्शियन पोएट जिनका क्या नाम था, हाफिज ऑफ सिराज, इनके साथ भी इसके रिलेशंस अच्छे थे। ठीक है, नेक्स्ट इसके बारे में कहा क्या कहानी है, लिखिएगा, आ, ऐसे लिखिएगा, लिखिए ड्यूरिंग हिज रेन, हाँ ड्यूरिंग हिज रेन, लिखिए during his reign prosperous, during his reign prosperous trading, prosperous trading relations between Bengal and China, important port, important port कौन सा था उस वक्त? तो चिटगांव, चिटगांव ये क्या था, इंपॉर्टेंट पोर्ट था। तो ये याद रखिएगा कि बंगाल का इंपॉर्टेंट पोर्ट कौन सा था, चिटगांव। और चाइना के साथ काफ़ी अच्छे ट्रेडिंग रिलेशंस उस वक्त थे बंगाल और चाइना के बीच में। नेक्स्ट अगला पॉइंट क्या लिखिए, तो लिखिएगा Azam sent Buddhist, Azam sent Buddhist monk to China, यानी कि बंगाल में उस वक्त क्या था, बुद्धिस्ट मॉन्क, यानी कि देखा जाए तो बौद्ध धर्म फल फूल रहा था। अब नहीं फल फूल तो कोई उसको दमन करने वाला तो नहीं था। वहाँ जो लोग थे वो लोग क्या थे, ऐसे थे कि दूसरे धर्म को टॉलरेट कर रहे थे, या ये भी कह सकते हैं कि चाइना से रिश्ते अच्छे बने रहे, इस वजह से वो बौद्ध धर्म को जगह दे रहे थे, क्योंकि चाइना के साथ व्यापार एक फायदे का सौदा था, तो कौन नहीं अपना फायदा चाहेगा। तो यहाँ पर क्या देखा जा रहा था, प्रॉस्पेरिटी, ट्रेड, धर्म से ज़्यादा इसको तवज्जो दी गई होगी।
खैर, तो यहाँ तक तो गयासुद्दीन आजम की कहानी है। अब इसके बाद क्या होता है कि गयासुद्दीन आजम के बाद एक छोटा सा टाइम पीरियड आता है हिंदू रूलर का, लगभग लगभग सात सालों का। तो अब आप यहाँ पर पैराग्राफ चेंज करके लिखो, न्यू पैराग्राफ से लिखिए, after Azam, after Azam a brief, brief spell of Hindu rule under, Hindu rule under कौन? राजा गणेश, fourteen fourteen to fourteen thirty five CE, ठीक है। But, but later Ilyas Shahi, but later Ilyas Shahi dynasty was restored by Nasiruddin Mahmud Shah. Nasiruddin Mahmud Shah कब से कब तक? तो ये आएगा 1435 से लेकर 1487 सीई तक। तो कुछ समय के लिए क्या होता है, हिंदू रूलर एक आ जाता है राजा गणेश, बट उनके सक्सेसर इतने अच्छे नहीं रहते हैं। तो क्या होता है, कुछ समय बाद दोबारा इलियास डायनेस्टी आ जाती है, किसके कन-, अ, किसके अंडर? नसरुद्दीन महमूद शाह। कौन है रूलर? दोबारा बंगाल पर इलियास डायनेस्टी को इस्टेब्लिश करने वाला नसरुद्दीन महमूद शाह है। लेकिन ये भी बहुत लंबे समय तक कंटिन्यू नहीं रह पाता। क्यों? क्योंकि इनके पास अब कोई मजबूत रूलर नहीं बच पाते, कोई मजबूत रूलर नहीं बच पाते हैं। तो इसको भी अब कुछ समय बाद क्या कर दिया जाएगा, टॉपल कर दिया जाएगा। यानी इसको, इस फिर से इलियास डायनेस्टी को हटाकर एक नई डायनेस्टी आएगी। तो लिखिएगा, नेक्स्ट पॉइंट लिख लीजिए इसी में, या अगला लाइन लिखिए, लिखिए, however, however for a short, however for a short period, period of 7 years the Habshis, कौन है? हब्सीस, ये अलग डायनेस्टी है। कौन? हब्सीस। कब आएंगे? इसके बाद आएंगे। तो period of 7 years the Habshis came to rule, came to rule over Bengal. कब से कब तक? 1487 से लेकर 1494 सीई। अब लेकिन ये भी उतने मजबूत नहीं रहते हैं। तो नेक्स्ट लिखिएगा, Habshis were, Habshis were overthrown, overthrown by Alauddin, by Alauddin Hussain Shah, Alauddin Hussain Shah. Habshis were later overthrown by Alauddin Hussain Shah, S H A H. ये तो यहाँ लिख लीजिए ऐसे, अलाउद्दीन हुसैन शाह, ये रूलर है। तो यहाँ से आती है हुसैन शाही डायनेस्टी। तो ये क्या है? अलाउद्दीन हुसैन शाह आने का मतलब स्टार्टिंग ऑफ क्या होगा? हुसैन शाही डायनेस्टी इन बंगाल। तो देखिए स्टार्टिंग हो रही है इलियास डायनेस्टी से, उसके बाद आ रहा है एक हिंदू रूलर राजा गणेशा, उसको हटाकर आ रहा है एक मोहम्मद शाह नाम का रूलर जो फिर से इलियास डायनेस्टी का है, उसको हटाकर आ रहे हैं हबीस और उसको हटाकर आ रहे हैं हुसैन शाही। इसको मैं आपको एक ब्रीफ में लिखवा देता हूं, यहां तक नोट डाउन कर लिया तो इसके बाद मैं ब्रीफ में लिखवा देता हूं एक, ठीक है।
कहानी बंगाल की कहाँ शुरू होती है? इलियास डायनेस्टी से। इलियास डायनेस्टी यही है ना। और इस इलियास डायनेस्टी का रूलर कौन है पहला? अभी आपको बताया हूं क्या, हाजी शमशुद्दीन इलियास खान, यही है ना। यहां से स्टार्टिंग है इलियास डायनेस्टी की। ये कंटिन्यू चलता है, कहां तक पहुंचता है ये इलियास डायनेस्टी बताइए? गयासुद्दीन आजम तक पहुंचता है। यहां तक पहुंचा ना, कहां तक? गियासुद्दीन आजम। यहां से यहां तक क्या है पूरा इलियास डायनेस्टी, ये है यहां से यहां तक इलियास डायनेस्टी। अब बीच में क्या होता है, कुछ समय के लिए गयासुद्दीन के बाद यहां पर आ जाता है, कब से? 1414 से लेकर 1435 सीई तक कौन आ जाएगा? राजा गणेशा। यानी कि क्या होगा, अब यहां से यहां तक क्या आ गया? हिंदू रूल। हिंदू रूल आया। यहां तक चीजें Clear हैं। अब राजा गणेशा के बाद यहां से फिर चीजें चेंज हो जाएंगी और कौन आएगा बताइए जल्दी। राजा गणेशा के बाद फिर इलियासी डायनेस्टी, इलियास शाही डायनेस्टी रिस्टोर होती है, तो कौन करेगा? नसीरुद्दीन, नसीरुद्दीन महमूद शाह। ये क्या करेगा? Restoration, restoration of Ilyas Shahi dynasty. यानी कि इलियास शाही डायनेस्टी फिर से आ गई। कितने टाइम पीरियड के लिए? बहुत छोटे से टाइम पीरियड के लिए। कब से? तो 1435 टू 1487 सीई, यही है। इसके बाद अगेन अब कौन आएगा? अब 1487 से लेकर 1494 तक कौन आ जाएगा? तो यहां आएगा हबसीस। कौन आएगा? हबसीस। तो अब यहां पर कौन आ गया? हबसीस डायनेस्टी। और हबसीस के बाद अब हबसीस का जब काम खत्म होगा तो आ जाएगा अलाउद्दीन हुसैन शाह, यानी कि यहां से अब स्टार्टिंग हो जाएगी हुसैन शाही डायनेस्टी, हुसैन शाही डायनेस्टी। तो अगर आप एक फ्लो चार्ट में देखो तो पहले आया इलियास शाही डायनेस्टी, उसके बाद आएगा क्या? हिंदू रूल, उसके बाद आएगा अगेन इलियास शाही डायनेस्टी, उसके बाद आएगा हबसीस, और हबसीस के बाद अगेन कौन आ जाएगा अब? हुसैन शाही डायनेस्टी। कौन आ गया? हुसैन शाही डायनेस्टी। ये पूरा यहां से शुरू होकर, तो ये आपका अगर आप इसको लिखना चाहो तो आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हो। इसकी शुरुआत कब से उस इलियास शाही 1342 से लेकर कब तक है बताइए, जब किसकी स्टार्टिंग हो रही है? 1414 तक। ये कब से है? 1414 सीई से लेकर कब तक है? 1435 सीई। इसके बाद फिर 1435 सीई से लेकर कब तक है? 1487 सीई। फिर बीच में सात साल के लिए 1487 टू 1494 सीई, और इसकी 1494 से लेकर आगे तक हम लोग पढ़ेंगे। यही हमें पढ़ना था, इलियास शाही, उसके बाद हिंदू रूल, उसके बाद फिर अगेन इलियास शाही, उसके बाद हबसीस, उसके बाद फिर हुसैन शाही डायनेस्टी। यही हम लोग को यहां पर देखना था। समझ में आई बात? तो चाहे तो आप इसको याद रख लो, चाहे तो आप इसको याद रख लो या फिर इसको याद रख लो, दोनों बातें एक ही हैं, बस लिखने में इसमें इसमें ज़्यादा डिटेल है, इसमें राजा वगैरह के भी नाम है और इसमें सिर्फ और सिर्फ डायनेस्टी वाइज चल रहा है कि बंगाल की शुरुआत इंडिपेंडेंस इलियासी डायनेस्टी ने शुरुआत किया 1342 में, और उसके बाद आया उनका जब वीक रूलर हुए तो बीच में आ गए राजा गणेश 1414 में, कुछ सालों तक उन्होंने राज किया। उसके बाद फिर अगेन इलियासी डायनेस्टी आई नसरुद्दीन महमूद शाह के अंडर में, पर बहुत लंबे कंटिन्यू नहीं चली, तो आ गए बीच में हबसीस। हबसीस मात्र सात साल के लिए थे और हबसीस के को हटाकर हुसैन शाह नाम का व्यक्ति, अलाउद्दीन हुसैन शाह नाम का व्यक्ति थ्रोन पर बैठा और वहां से स्टार्ट होती है हुसैन शाही डायनेस्टी इन बंगाल। ये आपको इस तरह से याद रखना है। तो बंगाल की शुरुआत हमें इलियासी डायनेस्टी से लेकर हुसैन शाही तक इस तरह से याद रखना है। इलियासी, हिंदू, फिर इलियासी, देन हबसीस, देन हुसैन। ठीक, यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर कुछ कंफ्यूजन हो तो पूछिए, बाकी फिर हम आगे बढ़ते हैं।